नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने इस YouTube platform learn nursing concept के अंदर। जी हाँ दोस्तों, आज का जो हमारा वीडियो है मैं इस पर्पज़ से लेके आया हूं कि मेरे पास काफ़ी सारे स्टूडेंट की, काफ़ी सारे जो फ्रेंड्स हैं उनकी एक क्वेरी आई है कि NORCET-5 जो एग्ज़ाम्स है वो कब होगा, कब होगा, किस डेट को होगा, रिजल्ट्स कब आएगा, है ना, किस महीने में होगा, क्या पोस्टपोन होगा। तो ये मल्टीपल टाइप्स के जो क्वेरीज है, क्वेश्चंस है वो मेरे पास आए हैं और मुझे लगा कि इस पर एक थोड़ी सी एक इन्फॉर्मेशन आपको देनी चाहिए। तो देखिए दोस्तों, नॉर्सेट 4 जो है रिसेंटली हमने 3 जून को दिया है और इसका रिजल्ट अभी पेंडिंग है, बहुत जल्द वो भी आने वाला है। और अब बातें चल रही है कि NORCET-5 कब होगा, नहीं होगा, कैंसिल होगा, पोस्टपोन होगा, ये सारी बातें चल रही है। तो मैं आपको एक व्यक्तिगत राय देना चाहूँगा दोस्तों, उस नॉर्सेट 4 के अंदर आपने जितनी भी तैयारी की थी बेस्ट तैयारी थी, उससे बढ़कर कुछ नहीं था। पेपर का लेवल कैसा था आपने दिया, पेपर के अंदर कितने क्वेश्चंस आए, आपने अटेम्प्टिंग अपने हिसाब से की। अब आपने एग्जाम्स देने के बाद में रियलाइज़ किया कि भाई हमने एग्जाम्स अपना बेस्ट दिया है, अब रिजल्ट्स क्या आता है वो बात की बातें हैं, है ना। रिजल्ट्स पर हमारा कोई जोर नहीं कि हम ये कर लेंगे वो कर लेंगे, रिजल्ट्स जैसा आएगा अब हम देखते हैं कि जितनी हमारी तैयारी थी, हमारे जो एफर्ट्स हैं उसके अकॉर्डिंग रहता है या नहीं रहता है, वो एक अलग बात है। तो अब क्वेरी ये है कि क्या नेक्स्ट जो NORCET-5 है वो होगा सितंबर के अंदर होगा, दिसंबर के अंदर होगा या कब होगा। तो मैं आपको ये कहूँगा, मेरी एक आपको व्यक्तिगत राय है कि दोस्तों जब तक जब तक नॉर्सेट का रिजल्ट्स नहीं आता तब तक आपको ये मान के चलना है कि मुझे अभी भी एग्ज़ाम्स देना है। जब तक आपका नाम लिस्ट के अंदर नहीं शो करता है, जब तक आपकी ज्वाइनिंग नहीं होती है, आपको तो ये मान के चलना है कि मुझे एग्ज़ाम्स देना है। अगर मान लीजिए कल को रिजल्ट्स आ जाता है और उस लिस्ट के अंदर आपका नाम आ जाता है, बहुत अच्छी बात है, वो बहुत अच्छी बात है, उसके अंदर तो खुशी की बात है। फिर तो आप पढ़ाई करें ना करें, पढ़ाई को साइड में रख देंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपको डायरेक्ट फिर ज्वाइनिंग करनी है, जो आपने मेहनत की उसका फल आपको मिल जाएगा। लेकिन मान लीजिए किसी कारणवश किसी के पक्ष में रिजल्ट नहीं रहता है, फिर आपको क्या करेंगे? फिर तो आपको एग्ज़ाम्स देना ही पड़ेगा। जब तक इस फील्ड के अंदर है आपको एग्ज़ाम्स देना पड़ेगा और उसके लिए तैयारी करनी पड़ेगी। बिना तैयारी तो एग्ज़ाम्स को आप क्रैक कर नहीं सकते। तो मैं आपको यही कहना चाहूँगा कि जब तक इस नॉर्सेट का रिजल्ट नहीं आता आप अपनी तैयारी कंटिन्यू रखें। सितंबर के अंदर एग्ज़ाम्स होगा, अक्टूबर के अंदर होगा या दिसंबर के अंदर, ये बात की बातें हैं। और आपने देखा होगा कि दिल्ली एम्स जो है अपना एक साल का पूरा एनुअल कैलेंडर प्रिपेयर करता है, किस डेट को किस पर्टिकुलर फील्ड का एग्जाम होगा, किस तारीख को उसका रिजल्ट्स आएगा, है ना, किस तारीख को वेरिफिकेशन, ये मल्टीपल टाइम्स ये जो कैलेंडर काफ़ी टाइम से वो बना रहा है और वो इस पर रेगुलर काम करते हैं। तो आज तक का रिकॉर्ड है कि उसने अपना एग्जाम्स कभी पोस्टपोन नहीं किया है। जिस डेट को एग्जाम्स फिक्स किया है उसी डेट को एग्जाम्स होता है, उसी डेट को रिजल्ट्स आता है, है ना। और आपने इस चीज़ को देखा भी अगर आप इस फील्ड से है तो।
मान लीजिए सात दिन, दस दिन, पंद्रह दिन ऊपर नीचे हो सकता है, ह्यूमन टेंडेंसी है, उसमें कोई दो राय नहीं है, है ना वो, लेकिन होकर रहेगा एग्जाम्स। सितंबर सितंबर की डेट जो दी है तो सितंबर के एग्जाम्स होगा, ये तो दिखती बात है, है ना। लेकिन आप अपनी तैयारी को जो है प्यारे दोस्तों वो कंटिन्यू रखिएगा, क्योंकि मान लीजिए आपका रिजल्ट अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं तो ये बहुत बड़ी बात है, लेकिन नहीं होते हैं तो आप अपनी तैयारी को कंटिन्यू करना पड़ेगा। और मान लीजिए पंद्रह दिन के बाद में रिजल्ट आता है तो दस दिन आप क्या करेंगे, बैठे रहेंगे? जी नहीं, आपको बैठना नहीं है। तो मैं आपसे यही कहूँगा कि आप कंटिन्यू अपनी तैयारी लगे रहें। सितंबर के अंदर एग्जाम्स दिया है तो वो सितंबर सितंबर के अंदर होकर रहेगा। अक्टूबर की डेट दी है तो वो अक्टूबर के अंदर होगा। तो जब भी जो नोटिफिकेशन आएगा आपको पता लग जाएगा। और आप साइट पर रेगुलर कंटिन्यू देखते रहें। आप साइट पर देखेंगे तो आपको डेट भी मिलेगी सितंबर की, रिजल्ट्स की डेट भी मिलेगी। तो आप ये मान के चले कि उसी डेट को मेरा एग्जाम्स है। जब तक मेरा सिलेक्शन नहीं होता मुझे एग्जाम्स देना है और मुझे कुछ न कुछ पढ़ते हुए अच्छा एग्जाम्स की तैयारी करके अच्छा एक रिजल्ट्स देना है, है ना। तो आप उस डेट को तय मानकर चले। अब मान लीजिए उसके दस दिन बाद में हो जाता है तो क्या फ़र्क पड़ेगा, कोई बड़ी बात नहीं है। आपकी तैयारी मजबूत है कि नहीं है? अगर आपकी तैयारी प्रॉपर है तो मान लीजिए अब कल को एग्ज़ाम ले लो, क्या फ़र्क पड़ेगा। अगर आपकी तैयारी है तो कोई आपका कल परसों एग्ज़ाम ले ले, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप बिल्कुल मजबूती से एग्ज़ाम दे सकते हैं और एक कॉन्फिडेंस से एग्ज़ाम दे सकते हैं। लेकिन अगर आपकी तैयारी प्रॉपर नहीं है, आधी अधूरी तैयारी है, बिना कंसेप्चुअल की तैयारी है, आपने चीज़ें सही से नहीं पढ़ रखी है, तो मान लीजिए आपका एक साल बाद में भी एग्ज़ाम्स होता है, तब भी आपको लगा कि अरे मैंने कुछ पढ़ा नहीं है, थोड़ा टाइम और मिलना चाहिए, थोड़ा टाइम एक महीना और मिलना चाहिए, है ना। ये चीज़ें आपने और हमने सब ने फेस की है। तो आप ये मान के चले एग्ज़ाम उसी डेट को होगा जो एम्स दिल्ली ने दे रखी है, साइट पर डाल रखी है, उसके आसपास होकर रहेगा और रिजल्ट्स भी उसी डेट को आएगा। तो आप कंफ्यूज ना हो, है ना। और मैंने एक कोशिश की है कि आपको ये इन्फॉर्मेशन दूँ। आप बिल्कुल फ्री माइंड से अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखें, रिजल्ट्स का वेट करें। रिजल्ट्स आएगा तो आपको पता लग जाएगा किसका सिलेक्शन होता है किसका नहीं होता है। लेकिन आपको ये जब तक रिजल्ट नहीं आता तब तक ये मान के चलना कि मुझे एग्ज़ाम अभी देना है। रिजल्ट्स आ जाएगा तो आपको पता लग जाएगा कि मेरा हुआ या नहीं हुआ है। और मैं आपको आने वाले रिजल्ट्स की बेस्ट विशेष दूंगा कि आप सभी का हो जाए, बहुत अच्छी रैंक के साथ में आपका सिलेक्शन हो, आप सब भी अपने ड्रीम जॉब पर लगे, ड्रीम पोस्ट पर लगे, सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आप पोस्टेड भी हो। तो दुआ करता हूँ आप सभी अच्छे रहें और सीखते रहें, मस्त रहें, सीखते रहें और अपनी प्रिपरेशन को कंटिन्यू करें। दूसरी सारी चीज़ें साइड में रखें, जब तक रिजल्ट नहीं आता तो आपको प्रिपरेशन कंटिन्यू करनी पड़ेगी और कंटिन्यू करनी है आपको, क्योंकि प्रिपरेशन तैयारी जो रहेगी आपकी इस बार अच्छी वाली करें और आप आने वाले एग्जाम्स के लिए खुद को तैयार करें ताकि एक बेहतरीन जगह पर आप काम कर सकें और अपने सपनों को पूरा कर सकें।
इसी बात के साथ मैं इस यहाँ पर अपनी बात को मैं विराम दूंगा। उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे रहें, खुश रहें, मस्त रहें, सीखते रहें, हंसते रहें, है ना, और लगे रहे अपने पीछे, अपने सपनों के पीछे, अपने माँ बाप के सपनों को पूरा करने के लिए जी तोड़ मेहनत आपको करनी है। और आप सभी को बेस्ट विशेस। Thank you.